आप सभी को नमश्कार पिछले कुछ दिनों से दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन की भारी कमी चल रहे थी दिल्ली को आज जितनी हमारी हॉस्पिटल्स है जितने हमारी हेल्थ इंफासेक्चर है इसको चलाने के लिए 700 टन ऑक्सीजन की डेली जरूरत है लेकिन दिल्ली को मिल रही थी किसी दिन 300 किसी दिन 300 किसी दिन 400 किसी दिन 400 इस तरह से दिल्ली को ऑक्सीजन मिल रही थी जिसकी वज़े से अस्पतालों में कमी हो रही थी अस्पताल मैसेज पर मैसेज डाल रहे थे फिर मीडिया में आ रहा जादा दिक्कत हो रही थी लेकिन कल पहली बार दिल्ली को 730 टन ओक्सीजन केंदर सरकार ने भेजी है जैसा मैंने बताया दिल्ली को 700 टन ओक्सीजन की जरूरत है कल पहली बार केंदर सरकार ने 730 टन ओक्सीजन भेजी है हम तहे दिल से दिल्ली की जनता की तरफ से उनका मु बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूँ, मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूँ, केंदर सरकार का बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूँ, इन सब के प्रयासों से हम लोगों को कल 730 टन ऑक्सिजन मिली, हम तही दिल से शुक्र गुजा रहे हैं, बहुत सारी जाने बचेंगे इसकी वज़े से, इस एक कदम की वज़े से, लेकिन एक दिन 700 टन ऑक्सिजन आने से काम नहीं चलेगा, जब तक ये कोरोना की सेकंड वेव कम नहीं हो जाती, हमें डेली 700 टन ऑक्सिजन की जरूरत है, ऐसा ना हो कि कल 700 टन आई और आज फिर से 400- 300 टन आजाए, फिर से सारे अस्पतालों के अंदर हाहा कार मत जाएगा, मेरी सबसे हाथ जोड के, विंती है, अपील है, प्राथना है, कि ये 700 टन ऑक्सिजन अब कम मत होने दीजेगा, डेली 700 टन ऑक्सिजन आनी चाहिए दिल्ली के अंदर, और इसके लिए दिल्ली के अपने बेड कम कर दिये, ये बहुत बड़ा अस्पताल है, जिसमें 300 बेड है, उसमें 100 बेड कम कर दिये, ऐसे समय में जब करोना की हमारी चल रही है, लोगों को बेड नहीं मिल रहे हैं, हमारा प्रयास तो ये होना चीए कि हम आक्सिजन के बेड की संख्या को और बढ़ा आएं, लेकिन अगर ऐसे समय में बड़े बड़े अस्पताल अपने बेड कम कर देंगे, तो फिर तो लोगों के अंदर त्राही त्राही मज जाएगे, इस तरह से कई अस्पतालों को हमें सरकारी अस्पतालों के अंदर बेड, LNJP में बेड कम करने पड़े, GTV में बेड क अक्सिजन की कमी की वज़े से, अब एक तो मेरी सब ही अस्पतालों से निवेधन है कि वो अपने बेड वापस जितने पहले थे उतने बढ़ा लें, मैं उमीद करता हूँ कि अब रोज 700 टन अक्सिजन आया करेगी, तो जितने जिसके बेड थे हॉस्पिटल के वो सब अपने उतने ही बढ़ा लें, दूसरी बात, कई अस्पताल वालों से मेरी मुलाकातों इन दिनों में, सभी अस्पताल, दिल्ली के सभी लोग इस वक्त एक जुट होकर एक परिवार की तरह मिलके इस मुसीबत का सामना कर रहे हैं, कई अस्पताल वालों ने मुझे कहा कि अ कोई कहा रहा है मैं 50 बेड और बढ़ा लूँगा, इस तरह से कम से कम 1000, 1500, 2000 बेड हम अपने मौझूदा अस्पतालों में और बढ़ा सकते हैं, एक्जिस्टिंग केपैसिटी से भी और बढ़ा सकते हैं, तो मैं पूरी उमीद करता हूँ कि वो सभी अस्पताल, अब जब 700 टन ऑक्सिजन डेली आया करेगी, तो वो ना केवल अपने जितने बेड हैं उनको चालू करेंगे, लेकिन जो बेड और जितने बढ़ा सकते हैं, उनकी जितनी भी ख्षमता है और बढ़ा सकते हैं, और जादा से जादा बेड बढ़ाने की कोशिश करेंगे, ताकि जादा स से ज़्यादा पेशेंट्स को एडमिशन दिया जा सके उनकी जान बचाई जा सके अगले कुछ दिनों के अंदर हमने बहुत बड़े स्केल पे प्लान किया हुआ है अगर 700 टन ऑक्सिजन अगर 700 टन ऑक्सिजन डिली आ जाती है दिली के अंदर हम इतने सारे ऑक्सिजन के जैसे हम राधा स्वामी सत्संग में हम पांच हजार बेड़ क्रियेट कर सकते हैं बुराडी में दो जगे हम लोगों ने धाई हजार बेड़ तैयार किये हुए है Commonwealth Games के अंदर हजार बेड़ तैयार किये हुए यमना Sports Complex में हजार बेड़ तैयार किये हुए नौ साड़े नौ हजार बेड़ हम तुरंथ तैयार कर सकते हैं अगर Oxygen समुचित मिल जाए हम लोगों को तो अगर Oxygen समुचित मिल गई हम ये सारे बेड़ Oxygen Beds क्रियेट कर देंगे अगर 700 टन Oxygen डेली आने लग गई मैं आपको यकीन दिलाता हूँ दिल्ली में किसी भी व्यक्ति की Oxygen की कमी की वज़े से मौत नहीं होने देंगे दिल्ली में किसी को भी Oxygen की कमी नहीं होने देंगे Oxygen का बेड हम कम से कम हर एक व्यक्ति को उपलब्द करा पाएंगे अगर हमें डेली 700 टन Oxygen मिलना चालो हो जाए था हर वेक्तिको ऑक्सिजन का बेड मिलेगा, ऑक्सिजन की कमी की वज़े से आपको किसी तरह की तकलिफ नहीं होने देंगे, दूसरी बात, अन्त पंत में तो अपने को वैक्सिनेशन करना पड़ेगा, इसका समधान तो वैक्सिनेशन है, और वैक्सिनेशन अभी 18 से 45 साल के उम मैं, मनीश जी, सतिंदर जैन जी, हम सब लोग कई सारे वैक्सिनेशन सेंटर का दौरा करके आए है, युवाओं से मिलके आए है, इतना उत्साह है युवाओं के अंदर, और दिल्ली के अंदर जो व्यवस्थाएं आपकी सरकार ने की है आपके लिए वैक्सिनेशन सेंटर में उसको लेके लोग बहुत खुश हैं इतने मेसेज़ आ रहे हैं मेरे पास इतने मेसेज़ आ रहे हैं लोगों के युवाओं के कि जी बहुत अच्छी विवस्था है और मैं गया था मेरे को बहुत अच्छा लगा वहां पर वैक्सिन लगवा के मेरी सभी युवाओं से अन पॉंइंटमेंट लीजिए और जाके वैक्सिन लगवाईए आपने जादा से जादा दोस्तों को बताईए रिष्टेदारों को बताईए सब लोगों को वैक्सिन लगवाने के लिए प्रेरित कीजिए अभी तक हम लोग दिल्ली में 35,74,000 लोगों को टोटल 35,74,000 डोस दे चुके हैं इनमें पहली डोस 28,00,00 लोगों ने केवल एक डोस लिया और 7,76,000 लोगों ने दोनों डोस लिया और पिछले 3 दिन से 18-45 साल की उम्र के लिए युवाओं के लिए ये खुला है तीन दिन में दिल्ली में 1,30,000 के करीब युवाओं को वैक्सिन लगी है और मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में और भी लगेगी अभी हमारी जितने पिछले 3 दिन के अंदर सारी विवस्थाएं बहुत अच्छी तरह से लागू कर दी गई है सारी विवस्थाएं बहुत सलीके से ठीक तरीके से अब चल रहा है बहुत स्मूथ तरीके से चल रहा है एक ही कमी है आज हम चाहें तो इस वैक्सिन को कई गुना बढ़ा सकते हैं लेकिन अभी वैक्सिन की कमी सप्लाई की कमी हो रही है अगर हमें समुचित सप्लाई मिल जाए तो जैसा मैंने आपको प्रामिस किया था कि तीन महिने के अंदर हम पूरी दिल्ली को वैक्सिन कर दें तो उसकी कोई चिंता नहीं है और मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले समय में सभी सरकारे काम कर रही है यह एक इतनी बड़ी महमारी है जिसको कोई भी अकेले इस पर पार नहीं पा सकता मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में हम इसी तरह से सब लोग मिलके काम करेंगे सारी सरकारें मिलके काम करेंगी कोर्ट का हम लोगों को बहुत सहयोग मिल रहा है सभी कोर्ट भी मदद कर रहे हैं सारी संस्थाइं भी मदद कर रही है और मुझे पूरी उम्मीद है कि उपर वाले के क्रिपा से हम जरूर इससे मुक्ति पाएंगे नमश्कार